Hello friends, welcome to Tech HM YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे जो फ़ोटोज़ हैं उनको नेट से निकाल कर उनका प्रिंट निकाल सकते हैं। फ़ोटोज़ को निकालने के लिए सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर आ जाना है। तो चलिए मैं आपको अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर ले चलता हूँ। कैसे अपने आप अपनी फ़ोटो डाउनलोड्स करोगे नेट से, उसे हम देख लेते हैं। चलिए फ्रेंड्स, उससे पहले आप मेरे वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आगे आने वाली ऐसी और भी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो फ्रेंड्स, फ़ोटोज़ को निकालने के लिए सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर में अपना जो गूगल क्रोम है उसे ओपन कर लेना है। गूगल क्रोम ओपन कर लेने के बाद आपको यहाँ पर अपनी जो भी फ़ोटोज़ निकालनी है उसे सर्च कर लेना है। जैसे कि हमें यहाँ पर हार्ड डिस्क की फ़ोटो यहाँ पर प्रिंट करनी है तो हमें यहाँ पर हार्ड डिस्क लिख देना है। हार्ड डिस्क लिख कर हमें एंटर प्रेस कर देना है। जैसे हम एंटर प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ पर एक इमेज वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने हार्ड डिस्क की फ़ोटोज़ आ जाएंगी। आपको इसमें से जो भी फ़ोटोज़ अच्छी लगती हैं आप उससे सेलेक्ट कर लीजिए। फ़ोटो सेलेक्ट कर लेने के बाद आपको यहाँ पर फ़ोटोज़ दिखेंगी। उसके बाद आपको इस पर राइट क्लिक करना है और आपको यहाँ पर सेव है इमेज एज वाला एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर एक पॉपअप आएगा, तो आपको यहाँ पर सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सेव करने के बाद आपका जो फ़ोटो है वो आपके डेस्कटॉप पर सेव हो जाएगी, या फिर आपने जो भी फोल्डर सेलेक्ट कर रखा था उस पर आपके जो फ़ोटोज़ है वो सेव हो जाएंगी। मेरी फ़ोटो यहाँ पर आ चुकी है। अब इस पर हमें राइट क्लिक करके प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। प्रिंट वाले ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं कि आपको कैसे साइज़ में फ़ोटो प्रिंट करनी है। तो यहाँ पर हमारे पास दो साइज़ वाला भी यहाँ पर चार बाई छः के अंदर हमें फ़ोटो प्रिंट करनी है तो ऐसा साइज़ आ जाएगा। उसके बाद एक यहाँ में अगर चार फ़ोटोज़ एक शीट पर निकालनी है तो यहाँ पर हमें इसको सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद नौ फ़ोटो एक शीट पर आ जाएंगी, वैसे हम सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पर प्रिंट की कमांड देनी है। तो प्रिंट की कमांड देने के लिए अगर आपको प्रिंटिंग करनी है तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर प्रिंटिंग प्रॉपर्टी वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर आएंगे तो आपको यहाँ पर ऊपर document size, type paper, tape paper का टाइप और क्वालिटी वगैरह यहाँ पर देखने को मिलेंगी। पेपर का साइज आपको यहाँ पर ए फोर रख लेना है अगर आपका पेपर ए फोर है। उसके बाद आपको अपना जो, अगर आप प्लेन पेपर पर फ़ोटो प्रिंट कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर प्लेन पेपर पे क्लिक कर देना है। अगर आप ग्लोसी पेपर पर कर रहे हैं तो आप यहाँ पर फ़ोटो पेपर चूज़ कर लीजिए। मैं यहाँ पर प्लेन पेपर सेलेक्ट कर लेता हूँ। आपको क्वालिटी यहाँ पर प्लेन पेपर के हिसाब से यहाँ पर स्टैंडर्ड रख लेनी है। अगर आप फ़ोटो पेपर पर करोगे तब भी आपको स्टैंडर्ड रखना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपकी यहाँ पर जो फ़ोटो है वो यहाँ पर सेट हो जाएगी और then आपको यहाँ पर प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स, उसके बाद आपको जब आप प्रिंटिंग कमांड दोगे उससे पहले आपको अपना प्रिंटर है उसे सेट कर लेना है। प्रिंटर सेट करने के लिए आपको अपना प्रिंटर पे चले जाना है। प्रिंटर के ऊपर आपको पहले यहाँ पर अपने पेज हैं जो आप यहाँ पर अगर प्लेन पेपर पर कर रहे हो तो आपको यहाँ पर प्लेन पेपर आपको ले लेने हैं।
उसके बाद आपको यहाँ पर जो इसको प्लेन पेपर्स को आपको इसके अंदर लगा लेना है। प्लेन पेपर जैसे आप यहाँ पर सेट कर लेंगे, देन आपको अपना जो प्रिंटर है उसे ऑन कर लेना है। यहाँ पर मैंने इसकी वायर है जो वो यहाँ लगा दी है। प्रिंटर को सेट कर लेने के बाद आप यहाँ पर प्रिंटर कोई सा भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर एप्सन का एल बत्तीस पंद्रह प्रिंटर लिया है। इसकी वीडियो मैंने पहले बना ली है। अगर आपको इसकी वीडियो चाहिए तो मैंने पहले इसकी वीडियो मेरे चैनल पर डाली हुई है, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं कि इसके क्या क्या फ़ंक्शन है। मैंने सारा वहाँ पर डाला हुआ है। तो फ्रेंड्स, उसके बाद आपको यहाँ पर प्रिंटिंग कमांड दे देनी है। प्रिंटिंग कमांड जैसे ही आप दोगे तो ही फ्रेंड्स आप प्रिंटिंग कमांड दे दोगे तो आपका यहाँ पर पेज आना शुरू हो जाएगा। आपका पेज इस तरह से निकल जाएगा और प्रिंटिंग आपकी कुछ इस तरह से आपकी प्रिंटिंग है जो वो यहाँ पर आ जाएगी। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर इसमें आपको कुछ भी पूछना है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। जय हिंद।